Friends, welcome to NS classes. My name is Neetu. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे permanent PGT, TGT, PRT teachers के recruitment के बारे में। तो यहाँ पर जो है परमानेंट टीचर्स की recruitment आई है। परमानेंट के साथ साथ जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस की भी जॉब है। तो अगर आप लोग परमानेंट के लिए अप्लाई नहीं करना चाहते, कॉन्ट्रैक्ट के लिए करना चाहते हो तो भी कर सकते हो। कॉन्ट्रैक्ट के लिए नहीं करना चाहते, परमानेंट, यानी कि दोनों ही ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल रहे हैं। ठीक है, आपको अप्लाई जो है ऑनलाइन करना है, तो बहुत ही अच्छी जॉब है। तो चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे और देख लेते हैं वन बाय वन करके सारी डिटेल्स। कि आप ये देख रहे हो, ये जो नोटिस आया आपका गेल डीएवी पब्लिक स्कूल से आया है। तो यहाँ पर जो है ये काफ़ी अच्छी जो है सैलरी स्ट्रक्चर प्रोवाइड कर रहे हैं परमानेंट को भी और कॉन्ट्रैक्ट बेस वालों को भी। और ये जो है आपका गेल गांव दिबियापुर डिस्ट्रिक्ट औरैया यूपी के अंदर है आपका। अगर आप लोग यहाँ से हो और इंटरेस्टेड हो तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर हम पहले देख लेते हैं कि कहाँ कौन कौन सी वैकेंसी है। नेम ऑफ पोस्ट यहाँ पर देखो, पोस्ट ग्रेजुएशन के फिजिकल एजुकेशन में, फिजिकल एजुकेशन में आपका होना चाहिए master in physical education, MP master degree in physical education, MPEd आपके होनी चाहिए, एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट मार्क्स जो है आपके आए हुए होने चाहिए। और यहाँ पर जो है बीएड वगैरह नहीं मांगी हुई है, तो आप लोगों के लिए अच्छी बात है। ठीक है, तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद देखो Tgt की वैकेंसी है आपकी physics, chemistry, bio, English, Hindi, mathematics, social science. यहाँ पर आप देख सकते हो कि क्या क्या जो मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या है आपका, ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए, रेलिवेंट आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, बीएड आप बीएड आपका होना चाहिए। ठीक है, उसके बाद आपका जो सी टेट का जो सेकंड पेपर है वो क्वालिफाई होना चाहिए, या फिर आपने एस टेट यानी कि यू यूपी है तो यानी कि आपका यूपी टेट क्लियर होना चाहिए। ठीक है, Qualification essential in accordance the guidance framed by NCTE for the purpose. TGT social science का यहाँ पर देख लो क्या मांगा हुआ है, ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन वही फिफ्टी परसेंट मार्क्स और आपका बीएड और आपका टेट या सी टेट होना चाहिए। ठीक है, अब देखो TGT इंग्लिश मैथमेटिक्स के लिए क्या मांगा गया है, यहाँ पर भी सेम चीज़ें मांगी गई हैं जो ऊपर मांगी हुई हैं, वही ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन में आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, प्लस आपका बीएड होना चाहिए एंड आपका जो है सी टेट या फिर एस टेट यानी कि यूपी टेट क्लियर होना चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पर देख लो काउंसलर TGT ग्रेड की है, ये सारे जो मैं पोस्ट बता रही हूँ ये आपकी परमानेंट वैकेंसी है। उसके बाद कॉन्ट्रैक्ट बेस के आएंगी, तो यहाँ पर मिनिमम क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस अगेन आपका पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए साइकोलॉजी में फिफ्टी परसेंट मार्क्स और post graduation in child development या फिर आपने चाइल्ड डेवलपमेंट में पोस्ट ग्रेजुएशन की हुई हो। ठीक है, तो ये आपका होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद देखो कॉन्ट्रैक्ट बेस की जॉब आ गई है, अब आपकी TGT स्टार्ट हो गया, special educator TGT contract base पे। तो मिनिमम क्वालिफिकेशन यहाँ पर जो आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन होगी, history, English, history, geography, zoology, at least fifty percent marks आपके होने चाहिए, बीएड आपका होना चाहिए क्योंकि TGT है तो ऑब्वियसली बीएड आपका मांगेंगे। ठीक है, तो उसके बाद ये सारी चीज़ें आपकी होनी चाहिए, अगर आप क्वालिफाई कर रहे हो तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। रिसेप्शनिस्ट की यहाँ पर जॉब है, एक जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है, तो nature of appointment purely on contract base पे है ये पूरा। मिनिमम क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस जो है वो at least fifty percent marks candidate has working knowledge of जो आपको विंडोज़ या फिर थोड़ा बहुत जो कंप्यूटर है एम एस ऑफिस के नॉलेज होनी चाहिए आई टी बेस्ड एप्लीकेशन होनी चाहिए ड्राफ्टिंग और टाइपिंग जो है आपको करनी आनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें अगर हैं तो आप अप्लाई कर सकते हो। नर्सरी टीचर जो फीमेल की यहाँ पर दो वैकेंसी है कॉन्ट्रैक्ट बेस की यहाँ पर आपने बीएड या एनटीटी किया हुआ हो तभी आप अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद देखो पार्ट टाइम कोचेज और जूडो, फुटबॉल, आर्चरी, ठीक है। तो nature of appointment purely on ad hoc basis for eighty nine days basis, ठीक है। तो इस तरीके से है। आप पार्ट टाइम कोच यहाँ पर देख सकते हो योगा के लिए सैलरी एंड अदर बेनिफिट। अब देख लो सैलरी स्ट्रक्चर ये क्या प्रोवाइड कर रहे हैं आप लोगों को। For regular post of eighth pay commission pay scale as and allowance as per prevailing DAV form. तो मतलब जो परमानेंट है उनको जैसे हमारी गवर्नमेंट देती है, मतलब पचास हज़ार से ऊपर ही आपकी सैलरी होगी, क्योंकि सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग ही आपको सैलरी प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो candidate must be proficient in spoken and English, written in English, मतलब आपको अच्छे से इंग्लिश और uh, लिखनी और बोलनी दोनों तरीके से आनी चाहिए, आपकी फ्लुएंसी होनी चाहिए इंग्लिश के अंदर, ठीक है। और आपको नॉलेज भी होनी चाहिए कंप्यूटर की, जिससे आप बाकी जो अदर एक्टिविटीज़ हैं उनको परफॉर्म कर सको। अब जो एज लिमिट है वो आपकी पैंतीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अप्लाई कैसे करना है आपको, application and prescribed format which may be down downloaded from the website. आपको वेबसाइट पे जाके फॉर्म को डाउनलोड करना है। उसके बाद जो है duly filled filled in application along with self attested copies of certificate testimony in respect of academic qualification and experience, ठीक है। पासपोर्ट साइज फोटो होनी चाहिए और इक्कीस दिन के अंदर जो है आपको ये फॉर्म जो है भरना है। अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो ट्वेंटी वन डेज़ के अंदर आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। नोटिस देख लो, तीस जून को यहाँ पर अप्लाई हुआ था, तो इक्कीस दिन के अंदर यानी कि बीस जुलाई तक आपको ये नहीं, बीस नहीं, आप दस बारह जुलाई तक आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, इससे ज़्यादा फिर यहाँ पर लेट हो जाएगा, ठीक है। नहीं, बीस जुलाई तक, क्योंकि तीस तीस जून को आया है तो ऑब्वियसली बीस बीस जुलाई तक आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। तो देख लेते हैं कि हम कि हमें किस तरीके से फॉर्म को भरना है, सारी चीज़ें देख लेते हैं एक बार। ये देखिए, ये आपकी जो है डीएवी जो है पब्लिक स्कूल की वेबसाइट है। जैसे ही आप आओगे यहाँ पे लेटेस्ट न्यूज़ मिल जाएंगे आपको। ये जो है वैकेंसीज़ हैं, वैकेंसी की डिटेल यहाँ पर व्यू पे करोगे तो आपको वैकेंसी की डिटेल आ जाएंगे। उसके बाद जो है फॉर्म आपको देखना है तो यहाँ पे जाएंगे तो आपको जो फॉर्म है वो दिख जाएगा, ठीक है। तो ये जो है डीएवी का फॉर्म आ गया है। इस तरीके से आपको पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर फिल कर देनी है, ठीक है। आईडी वगैरह दे रखी होगी आपको वहाँ पर सेंड कर देना है। तो इसी तरीके से आपको पूरी जो है करना है। फिर भी अगर आपको डाउट है, कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। तो फिर मिलेंगे ऐसे ही नई वीडियोज़ के लिए, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.